नमस्ते बच्चों, आज हम चैप्टर नंबर 11 की exercise 11.5 का सम नंबर थ्री करने जा रहे हैं और हमारा टॉपिक है बीजगणित। इस सम में हमें कहा गया है कि इन समीकरणों के हल चुनिए। तो आप देख रहे हैं कि यहाँ मुझे एक समीकरण दिया गया है और इसके कुछ हल हमें ब्रैकेट में दिए गए हैं, जिसे हमने चुनना है कि इनमें से कौन सा हल है जो इस समीकरण को सेटिस्फाई करता है, संतुष्ट करता है, ठीक है? इसका अर्थ ये हुआ बच्चों कि इसमें जो आपको व्यंजक दिखाई दे रहा है, जो कि m है, यदि हम m के स्थान पर इन वैल्यूज़ को रखेंगे तो यदि वह राइट हैंड साइड के इक्वल आ जाता है तो इसका अर्थ है कि वह इस समीकरण का हल होगा। तो इसमें हम सबसे पहले लिखते हैं कि इसे जो है हम कहते हैं बायां पक्ष, और इंग्लिश में इसे हम बोलते हैं लेफ़्ट हैंड साइड, और इसे हम कहते हैं दायां पक्ष, और इंग्लिश में हम इसे कहते हैं राइट हैंड साइड। ठीक है बच्चों, तो इनमें से कोई भी वैल्यू जब हम m के स्थान पर रखेंगे तो जब हमारा बायां और दायां दोनों पक्ष इक्वल हो जाएँगे, बराबर हो जाएँगे, वही उस समीकरण का हल होगा। तो आइए हम सबसे पहले जो हमें वैल्यू दे रखी है वह है 10, तो हम m के स्थान पर हमने 10 रखेंगे समीकरण में रखने पर। जब हम m के स्थान पर 10 रखेंगे, बाईं ओर m गुना m और 5 आपस में इन दोनों के बीच कोई साइन नहीं है, तो इसका अर्थ है कि ये दोनों आपस में क्या हो रहे हैं, गुना हो रहे हैं। तो हम यहाँ पर m के स्थान पर रखेंगे 10, यानी कि 5 गुना 10। तो 5 गुना 10 रखने पर बच्चों, ये राइट हैंड साइड पर 60 का 60 लिख देती हूं मैं, 5 गुना 10 तो हमारे पास आया 50, जो कि राइट हैंड साइड के बराबर नहीं है। तो इसका अर्थ यह हुआ कि 10 जो है वह हल नहीं है। ठीक है बच्चों, इसके बाद दूसरा लेते हैं हम वैल्यू, वह है 5। तो जब हम m के स्थान पर 5 रखेंगे समीकरण में रखने पर, पाँच गुना पाँच बराबर राइट हैंड साइड पर तो सिक्सटी था तो यहाँ पर आ गया ट्वेंटी फाइव यानी कि पच्चीस और इधर आया साठ, यानी कि यह भी लेफ़्ट साइड और राइट साइड जो है बायां और दायां पक्ष बराबर नहीं है तो इसलिए पाँच भी इसका हल नहीं है। चलिए अब हम तीसरी वैल्यू की तरफ़ चलते हैं, जो है पंद्रह। तो m बराबर पंद्रह समीकरण में रखने पर तो जहाँ हम m के स्थान पर पंद्रह रखकर देखते हैं कि हमें क्या मान प्राप्त होता है। पाँच गुना पंद्रह बराबर साठ। यहाँ पर हमें लेफ़्ट साइड में मिला 75 और राइट साइड में तो 60 है तो यह भी इक्वल नहीं है। तो इसका अर्थ हुआ कि 15 भी इसका हल नहीं है। आइए चलते हैं नेक्स्ट वैल्यू की ओर, जो कि है 12। तो चलिए m बराबर 12 समीकरण में रखने पर हमें क्या प्राप्त हुआ, आइए देखते हैं। पाँच गुना बारह बराबर राइट हैंड पर तो साइड पर साठ ही था। तो देखिए अब हमें लेफ़्ट साइड पर भी साठ प्राप्त हुआ और राइट साइड पर भी साठ प्राप्त हुआ। तो इसका अर्थ है कि लेफ़्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड ये दोनों इक्वल आ गए, दोनों बराबर आ गए। तो इसका अर्थ है कि बारह ही जो वैल्यू है वह इस समीकरण का हल है। ठीक है बच्चों?